Hello friends, welcome to your own channel how to. तो आज हम आपके लिए ELECTRIC WIRE MANUFACTURING के ऊपर एक डिटेल वीडियो लेके आए हैं, जिसके अंदर हम आपको सारी जानकारी देंगे इस बिजनेस के बारे में कि कैसे आप मशीनरीज परचेस कर सकते हो, कौन सी मशीनरीज रिक्वायर्ड होगी, कौन से रॉ मटेरियल्स की आपको ज़रूरत पड़ेगी, कितना Investment करना पड़ेगा, कैसे आप इनकी क्वालिटी मेजर्स रख सकते हो, क्या टेस्टिंग प्रोसेस से गुजरना पड़ेगा इन वायर को सप्लाई होने से पहले, कितने Manpower की आपको ज़रूरत पड़ेगी, कौन से Licenses रिक्वायर्ड हो गए इस बिज़नेस को रन करने के लिए, कैसे आप मार्केटिंग स्ट्रेटेजीज यूज़ करके आपकी जो सेल्स है उसको बूस्ट कर सके, क्या Profit होगा, कितना Area, कौन से Customers को आप टारगेट कर सकते हो, क्या रॉ मटेरियल्स, इन सारी चीज़ों के बारे में हम इस वीडियो में आपको जानकारी देने वाले हैं। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा and hit the bell icon. सबसे पहले बात कर लेते हैं कि कौन सी चीज़ें आपको जानना ज़रूरी है कोई भी बिजनेस को चालू करने से पहले, जैसे कि डिमांड, सप्लाई, प्राइस, क्वांटिटी और क्वालिटी। ये पांच मेजर्स बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं कोई भी बिजनेस के लिए। तो सबसे पहले जब आप कोई भी बिजनेस को रन करें तो उससे पहले आपको एक प्रॉपर मार्केट रिसर्च और बिजनेस प्लान की ज़रूरत पड़ेगी, जो आपको करनी पड़ेगी खुद से, जिससे आपकी नॉलेज बढ़ेगी कि कितनी डिमांड हो रही है, कितना सप्लाई कर पा रहे हैं जो लोग ऑलरेडी इसकी मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं, क्या प्राइस पे वो लोग सेल कर रहे हैं, क्या क्वांटिटी में सेल कर रहे हैं और क्या क्वालिटी मेजर्स वो लोग रख रहे हैं, तब जाके उनका जो मटेरियल है या उनका जो प्रोडक्ट है वो मार्केट में इतना चल रहा है। तो ये सारी चीज़ों की आपको प्रॉपर रिसर्च करनी ज़रूरी है। और एक बिजनेस प्लान, क्या आपको स्मॉल स्केल, मीडियम स्केल या लार्ज स्केल पे बिजनेस रन करना है, तो उस हिसाब से भी आपका जो कैपिटल Investment है वो भी डिफर करेगा। तो ये सारी चीज़ें कोई भी बिजनेस को रन करने से पहले आपको करना पड़ेगा खुद से। बात करते हैं टाइप्स ऑफ वायर की, तो copper wire, aluminium wire, multi conductor wire, portable wire, coaxial cable wire और बहुत सारे ऐसे अलग-अलग टाइप्स के ELECTRIC WIRE हैं जो आप आपके बजट प्लान और आपके जो बिजनेस मॉडल है उसके ऊपर डिफर कर सकता है सारी चीज़ें। क्या आपको कौन से वायर्स का प्रोडक्शन करना है, किसकी डिमांड सबसे ज़्यादा है, किसमें आपको मार्जिन अच्छा मिल रहा है, क्या आपके लोकल Area में कौन से वायर्स की डिमांड है, तो ये सारी चीज़ों पे आपका जो बिजनेस मॉडल होगा और बिजनेस प्लान वो भी डिफर करेगा।
आप चाहे तो सिंगल वायर का भी मैन्युफैक्चरिंग कर सकते हो या मल्टीपल वायर्स का, जैसे दो तीन कैटेगरीज आपने चूज़ कर ली हो तो ये सारी चीज़ें आपकी जितनी प्रोडक्शन हो रही है, जितना डिमांड है आपके इन इलेक्ट्रिक वायर्स का, उसके ऊपर टोटली आप डिपेंड कर सकते हो कि कौन सा चूज़ करें। बात करते हैं रॉ मटेरियल्स की, तो EC grade aluminium wire, PVC compound और पैकेजिंग मटेरियल्स आपको यूज़ करने पड़ेंगे इस वायर की मैन्युफैक्चरिंग के लिए। और आपको ये सारे जो मटेरियल है आपको होलसेल मार्केट, डायरेक्ट मैन्युफैक्चर या ऑनलाइन कहीं से भी आप परचेस कर सकते हो आपकी कन्वीनियंस के हिसाब से। तो ये सारी चीज़ों का आपको ध्यान रखना पड़ेगा। बात करते हैं Machinery की, तो PVC extruder and wire coating machine 50 mm, जिसके अंदर कूलिंग का प्रोसेस भी होना चाहिए और ऑटोमेटिक टेम्परेचर कंट्रोलर भी होना चाहिए। Wire straightening equipment, cable printing machine, measuring and coiling machine, extrusion dies, nozzles और ये सारी तरह की मशीनरीज की आपको ज़रूरत पड़ेगी वायर मैन्युफैक्चरिंग के लिए। और अब बात करते हैं टेस्टिंग मशीन्स की, तो spark tester, vernier micrometer, travelling microscope जिसका मैग्नीफाइंग पावर टेन एक्स का होना चाहिए, chemical balance 0.200 gram, electric heater thermostatically control करे एयर प्रेशर्स को, pressure test apparatus, high voltage test set AC, Kelvin's double bridge और टेंसिल टेस्टिंग मशीन्स। तो ये सारी टेस्टिंग मशीन्स की आपको ज़रूरत पड़ेगी कि वायर की कैपेबिलिटी को टेस्ट कर सके कि वो कितना पावर झेल सकता है, क्या वो शॉर्ट सर्किट कर सकता है या वो डैमेज कर सकता है कोई भी इलेक्ट्रिक अप्लायंस को। तो ये सारे टेस्टिंग मशीन्स की आपको ज़रूरत पड़ेगी ये सारे टेस्ट को कंप्लीट करने के लिए। तो बात करते हैं Investment की। कैपिटल रिक्वायरमेंट होगा फोर टू फिफ्टीन करोड़ का, जो टोटली डिपेंड करेगा कि आप रॉ मटेरियल्स का स्टॉक कितना रख रहे हैं, कितना Area आपने रखा है ये प्लांट को सेटअप करने के लिए, क्या बिजनेस मॉडल है आपका, कितनी मैन्युफैक्चरिंग आप कर पा रहे हैं, कितना सेल्स आप कर पा रहे हैं, कितनी मशीनरीज आपने सेटअप की हुई है। तो ये सारी चीज़ों पे जो Investment कैपिटल है वो टोटली डिपेंड करेगा। तो यहाँ पे आपको एक प्रॉपर बिजनेस प्लान बना के आप उसे सबमिट करके लोन भी एक्वायर कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको बहुत ही अच्छे से इस बिज़नेस को रन करना पड़ेगा, तब जाके आपको इसमें बहुत ही अच्छा Profit हो सकता है। अब बात करेंगे हम टारगेटेड Customers की कि कैसे आप Customers को टारगेट करके यहाँ पे आपकी सेल्स को बूस्ट दे सके और आप बहुत ही अच्छा सेल्स कर सके। Wholesalers, distributors, retailers, local stores, aviation industry, electricity board, railways, online platform, power stations, industries और गवर्नमेंट के साथ भी कोलैबोरेशंस कर सकते हैं आपकी सेल्स को बूस्ट करने के लिए। तो इन टारगेटेड Customers को आप डायरेक्ट भी अचीव कर सकते हैं या किसी के थ्रू भी आप इन्हें सेलिंग कर सकते हैं।
एक बार ये सारी चीज़ें सेटअप होने के बाद आपका बिजनेस बहुत ही अच्छे से रन कर सकेगा। तो आगे हम आपको कुछ मार्केटिंग स्ट्रेटेजीज भी बताएंगे जिससे आप इन Customers को टारगेट अच्छे से कर पाएंगे और आपका जो प्रोसेस है Customers को अट्रैक्ट करने का वो भी इजी हो जाएगा। उससे पहले हम जान लेते हैं कि कौन से टेस्टिंग मटेरियल्स या टेस्टिंग प्रोसेस से गुजरना पड़ेगा इन वायर की पैकेजिंग के लिए। Testing process: conductor resistant test, thickness of thermoplastic, tensile strength, thermal ageing in the air, shrinkage test, ozone resistant test, heat shock test, hot deformation test, bleeding test, cold impact test, water absorption test, environmental stress cracking test. तो ये सारे टेस्टिंग प्रोसेस से इन वायर्स को गुजरना पड़ेगा, तभी जाके ये पास करने के बाद इनकी पैकेजिंग का प्रोसेस चालू होगा। और कुछ क्वालिटी मेजर्स भी आपको लेने पड़ेंगे, उसके बाद आप कंफर्म पैकेजिंग का प्रोसेस कर सकते हैं। PVC insulated cables for working voltage up to and including 100 volts, PVC insulation and sheet of electric cables, conductors for insulated electric cables and flexible coils. तो ये सारे क्वालिटी कंट्रोल्स आपको ध्यान में रखना ज़रूरी है इन वायर्स को सप्लाई करने से पहले। और अगर ये कोई भी क्वालिटी मेजर्स से पास नहीं होते हैं तो आप उस वायर्स को सप्लाई नहीं कर सकोगे। और अब बात करते हैं उन मार्केटिंग स्ट्रेटेजीज की, तो personal selling, advertisement, sales promotion, publicity और डायरेक्ट मार्केटिंग जैसे कुछ मार्केटिंग स्ट्रेटेजीज आप यूज़ करके उन Customers को टारगेट करने में आपको आसानी होगी और आपकी सेल्स को भी बहुत ही अच्छी बूस्ट मिलेगी और आपका बिजनेस बहुत ही अच्छा रन कर पाएगा। और आप इन वायर्स को ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों जगह सेल कर सकते हैं अलग-अलग Profit मार्जिन को रख के, और आपके कन्वीनियंस के हिसाब से आप इन स्ट्रेटेजीज को यूज़ कर सकते हैं और इम्प्लीमेंट कर भी सकते हैं आपकी सेल्स को बूस्ट करने के लिए। और अब बात करते हैं Area की, तो 2000 से 10,000 स्क्वायर फीट का मिनिमम Area आपको रिक्वायर्ड होगा इस बिज़नेस को सेटअप करने के लिए, और ये टोटली डिपेंड करेगा आपके बिजनेस मॉडल के ऊपर। Manpower की बात करें तो 15 से 25 लेबर्स की आपको ज़रूरत पड़ेगी इस बिज़नेस को रन करने के लिए। ये भी टोटली डिपेंड करेगा आपके बिजनेस मॉडल के ऊपर, कितनी Machinery सेटअप की है, क्या वो सेमी ऑटोमेटिक, फुल्ली ऑटोमेटिक है, तो उन सारे चीज़ों पे जो लेबर का Manpower है वो भी डिपेंड करेगा। अब बात करते हैं Licenses की, जो आपको एक्वायर करने पड़ेंगे इस बिज़नेस को रन करने से पहले। सबसे पहले business licence, state pollution control board, GST number, BIS certificate, Udyog Aadhaar और ट्रेडमार्क की आपको ज़रूरत पड़ेगी। तो ये जो लाइसेंस कॉस्ट है वो भी हमने कैपिटल में इंक्लूड किया हुआ है। तो हमने जो 4 टू 15 करोड़ का कैपिटल बताया है उसमें इन Licenses की कॉस्ट भी इंक्लूडेड है। तो ये सारे Licenses को आपको एक्वायर करने पड़ेंगे इस बिज़नेस को रन करने से पहले।
तो अब बात आती है कि कितना Profit आप अर्न कर सकेंगे इस बिज़नेस को रन करने के बाद। तो डिपेंड करेगा आपके बिजनेस मॉडल और प्रोडक्शन के ऊपर। और अगर आप मिनिमम 36,000 कॉइल्स बनाते हैं 1.5 mm की पूरे ईयर में, तो भी आपको 10 टू 15 परसेंट का मिनिमम Profit हो सकता है। यहाँ पे अलग-अलग Profit मार्जिन को रख सकते हैं आप, डाइवर्सिफाई भी कर सकते हैं आपके प्रोडक्ट्स को, कितना प्रोडक्शन आप कर पा रहे हैं। तो इन सारी चीज़ों पे जो रिटर्न परसेंटेज है वो भी टोटली डिफर करेगा। तो ये सारी चीज़ों का आपको ध्यान रखना बहुत ही ज़रूरी है कि कैसे आप आपके बिजनेस को बहुत ही अच्छा ग्रो कर सके। तो हमने आपको इस वीडियो में सारी जानकारी दे दी है कि कैसे आप Customers को टारगेट कर सके, कौन सी मार्केटिंग स्ट्रेटेजीज यूज़ कर सके, कौन से क्वालिटी कंट्रोल्स और टेस्टिंग प्रोसेस आपको यूज़ करने चाहिए इन वायर्स की मैन्युफैक्चरिंग के बाद, कौन से रॉ मटेरियल्स की आपको ज़रूरत पड़ेगी, कहाँ से आप उन्हें परचेस कर सकते हैं, कौन सी मशीनरीज़ की आपको ज़रूरत पड़ेगी, क्या चीज़ें आपको जानना ज़रूरी है इस बिज़नेस को रन करने से पहले। तो इस वीडियो में हमने आपको सारी चीज़ों की जानकारी दे दी है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो please subscribe our channel, like, share और अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you.